Hello everyone, welcome to School Diaries. इस वीडियो में करते हैं क्लास टू का EVS. सो EVS के हमने सारे चैप्टर्स कंप्लीट कर लिए हैं, आपको क्लास 2 EVS playlist में मिल जाएंगी। इस वीडियो में हम करते हैं अपना लास्ट चैप्टर जो कि है chapter number 19, national symbols. So ये है आपका last chapter, chapter number 19, national symbols. So national symbols हम पहले भी पढ़ चुके हैं, तो हमारे इंडिया में भी बहुत सारे national symbols हैं, है ना। सो हमने कई national symbols पढ़े थे, है ना। तो हम यहाँ पर उसको रिवाइज करेंगे और साथ ही साथ देखेंगे मैप ऑफ इंडिया, इंडिया का मैप कैसा होता है, मतलब इंडिया दिखने में कैसा होता है। देन फ्लैग ऑफ इंडिया, है ना, ये है फ्लैग ऑफ इंडिया, हमारा जो तिरंगा है, हमारा जो ट्राई कलर फ्लैग है, है ना, जो ऐसा दिखता है। और ये है एम्बलम ऑफ इंडिया, जो हमारा राष्ट्रीय चिन्ह है, ठीक है, इसको हम बोलते हैं राष्ट्रीय चिन्ह, जिसे English में नेशनल एम्बलम बोलते हैं, ठीक है, जो कि है सत्यमेव जयते। और ये चिन्ह कैसा है देखिए, 3 लाइन्स है और पीछे एक और लाइन है, टोटल 4 लाइन्स हैं, ठीक है। एक सर्कल में ये लाइन्स खड़े होते हैं, तो यहाँ पे हमें दिखेगा नहीं क्योंकि एक लाइन यहाँ पे पीछे की साइड में है, ठीक है। तो ये है हमारा नेशनल एम्बलम। अब चलिए हम चैप्टर को रीड करते हैं। India is a vast country, मतलब इंडिया एक बहुत बड़ा कंट्री है। इट इज़ डिवाइडेड इनटू, वो कितने राज्यों में डिवाइड किया हुआ है उसको देखिए, 28 स्टेट्स हैं इंडिया में और 8 यूनियन टेरिटरीज हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप मैप में देख सकते हैं, ये जो एक एक कलर अलग अलग आपको दिख रहा है ना, ये सारे अलग अलग स्टेट्स हैं, है ना। जैसे कि ये गुजरात है, ये राजस्थान है, है ना, ये पंजाब है, ये हिमाचल प्रदेश है, देन यहाँ पे जम्मू कश्मीर है। तो कई स्टेट्स हैं हमारे इंडिया में जो आपको अलग अलग कलर में यहाँ पे दिखाए गए हैं, और 8 यूनियन टेरिटरीज भी हैं, ठीक है। अब देखिए ये यूनियन टेरिटरीज क्या होते हैं। यूनियन टेरिटरीज मतलब वो स्टेट्स की तरह नहीं होते, जैसे कि बाकी के स्टेट्स हैं ना, 28 स्टेट्स, उनके जो है अपने गवर्नमेंट होते हैं और वो गवर्नमेंट ही अपने स्टेट को रूल करते हैं। पर यूनियन टेरिटरीज का अपना खुद का गवर्नमेंट नहीं होता, वो जो है डायरेक्टली सेंट्रल गवर्नमेंट के कंट्रोल में होते हैं, जो हमारे मेन गवर्नमेंट होते हैं, जिनको पूरी जनता सेलेक्ट करती है, जो हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट होते हैं, है ना, वही डायरेक्टली कंट्रोल करते हैं इन यूनियन टेरिटरीज को, ठीक है। सो स्टेट्स के अलावा कुछ प्लेसेस हैं जिन्हें हम यूनियन टेरिटरीज बोलते हैं, तो वो कौन से हैं देखिए, 8 हैं यहाँ पे देखिए, जम्मू कश्मीर, लक्षद्वीप, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स, ये सब हमारे इंडिया के ही चारों तरफ है, जो इंडिया के यूनियन टेरिटरीज हैं, ठीक है। Then Puducherry, then Chandigarh, Ladakh and Delhi, ठीक है। तो ये हैं हमारे 8 union territories. Then New Delhi is a capital of India, तो न्यू दिल्ली है हमारा कैपिटल, है ना, पूरे इंडिया का कैपिटल कौन सा है, न्यू दिल्ली, ठीक है। Then every state of India has a city from where it is governed. तो हर स्टेट में आप जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं हर स्टेट का पिक्चर है ना, सो हर स्टेट का अपना कैपिटल होता है। कैपिटल मतलब उसका मेन प्लेस, उसका मेन सिटी, जहां पर उस स्टेट का लीडर बैठता है, है ना। हर स्टेट का अपना मिनिस्टर होता है ना, चीफ मिनिस्टर, हाँ, तो वो भी वहीं पर बैठते हैं जो कैपिटल होता है उस स्टेट का।
This is called capital of a state और इसी को हम कैपिटल बोलते हैं। तो वो सब आपको पढ़ने पड़ेंगे, सारे जो स्टेट्स के कैपिटल होते हैं। हर राज्य की राजधानी होती है, है ना, तो वही है capital of the state. Then there are seven neighbouring countries, और हमारे जो है सात पड़ोसी देश हैं, नेबरिंग, ठीक है, मतलब पड़ोसी देश हैं, which share their border with India, जो कि जो कि अपना बॉर्डर इंडिया के साथ शेयर करते हैं। उसका मतलब है जैसे कि यहाँ पे देखिए आप देख सकते हैं हमारा इंडिया का मैप है, है ना, ये तो ये नेबरिंग कंट्रीज कौन से हुए, जो सो जिसका भी बॉर्डर इंडिया से टच होता है वो इंडिया के नेबरिंग कंट्रीज हैं, है ना। जैसे यहाँ पे पाकिस्तान है, देन यहाँ पे अफगानिस्तान है, देन यहाँ पे चाइना है, यहाँ पे नीचे बांग्लादेश है, देन यहाँ पे म्यांमार है, ऊपर देखिए छोटा सा भूटान है, एंड देन नीचे श्रीलंका है। तो ये सारे कंट्रीज इंडिया के नहीं है ना, ये दूसरे कंट्रीज हैं, पर ये कंट्रीज जो है इंडिया से टच हो रहे हैं, मतलब उनका और हमारा सेम बॉर्डर होता है ना, तो ये इन सो इसलिए इन कंट्रीज को हम नेबरिंग कंट्रीज बोलते हैं। तो वो कौन से हैं, देखिए Pakistan, Nepal, Bhutan, China, Bangladesh, Sri Lanka and Myanmar, ठीक है। तो ये हैं हमारे पड़ोसी देश। अब देखते हैं three water bodies touches India. अब तीन वाटर बॉडीज हैं जो हमारे इंडिया को टच करते हैं। तो वाटर बॉडीज मतलब क्या है, जो समुद्र सागर वगैरह होते हैं, है ना। तो देखिए जैसे कि ये हमारा मैप है ना, तो इसके नीचे देखिए ये जो नीचे होता है इंडियन ओशन, और इस तरफ होता है अरेबियन सी, और इस तरफ होता है बे ऑफ बंगाल। याद रखिए गुजरात यहाँ पे है ना, गुजरात के इस तरफ है अरेबियन सी। सो यहाँ पे कोलकाता है ना, वेस्ट बंगाल, उसके नीचे बे ऑफ बंगाल है और नीचे आपका इंडियन ओशन है, ठीक है। तो हमारा जो इंडिया है वो तीन वाटर बॉडीज़ को टच कर रहा है, तो वही है जो यहाँ पे बताए गए हैं। अब देखिए टेस्ट योर नॉलेज में बताया कि इंडियन ओशन ही एक ऐसा ओशन है जिसको एक कंट्री का नाम दिया गया है। बाकी जो सारे ओशंस हैं जैसे Pacific Ocean, Antarctic Ocean, Arctic Ocean है ना, then Southern Ocean, Atlantic Ocean, इन सभी ओशन का अलग नाम है, लेकिन इंडियन ओशन ही एक ऐसा ओशन है जिसे इंडिया का मतलब उस कंट्री का नाम दिया गया है, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन है जो यहाँ पे दी गई है। अब आगे देखते हैं टेस्ट योर नॉलेज। देखिए name the state of India, इसमें से आपको बताना है कि कौन सा राज्य है इंडिया में which is largest in size, जो सबसे बड़ा है साइज में। तो सबसे बड़ा राज्य कौन सा है, वो है राजस्थान। अगर हम एरिया में देखें तो मतलब साइज में, ठीक है, एरिया में सबसे बड़ा स्टेट है हमारे इंडिया का राजस्थान। देन सबसे स्मॉलेस्ट स्टेट कौन सा है, वो है गोवा, ठीक है, जो कि साइज में सबसे छोटा है। Which state has two capitals, कौन से स्टेट में दो कैपिटल्स हैं, तो वो है लद्दाख। सो लद्दाख एक स्टेट है ना, और लद्दाख के टू कैपिटल्स हैं, एक है लेह और दूसरा है कारगिल, ठीक है। तो ये दो कैपिटल है लद्दाख के officially. Then are known as seven sisters of India, तो इंडिया में कुछ स्टेट्स हैं जिन्हें हम सेवन सिस्टर्स ऑफ इंडिया कहते हैं, और वो कौन से हैं, देखिए यहाँ पे इस कॉर्नर में ना, ये जो वेस्ट बंगाल है उसके बाद यहाँ से जो पूरा एरिया है ना, यहाँ पे सेवन स्टेट्स हैं और उन्हें सेवन सिस्टर्स ऑफ इंडिया बोलते हैं। जो पूरा नॉर्थ ईस्ट एरिया है ना इंडिया का, यहाँ पे पूरे सेवन सिस्टर्स हैं। तो वो कौन से हैं देखिए, वो है अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड और त्रिपुरा। ठीक है, तो ये हैं सेवन स्टेट्स और इन सारे स्टेट्स को सेवन सिस्टर्स ऑफ इंडिया कहते हैं, सात बहनें। हम यहाँ पर उन स्टेट्स के नाम ऐसे लिख देंगे। अब आगे देखते हैं, देखिए every country has some important and special symbols. हर कंट्री का अपना इंपॉर्टेंट खास सिंबल्स होते हैं which are unique to it, जो उस कंट्री के लिए यूनिक होते हैं, जैसे उसके जैसा दूसरा नहीं होता है ना, तो उसी को जो है NATIONAL SYMBOLS करके सेलेक्ट किया जाता है। वो दिखाता है उस कंट्री का कल्चर या फिर उसका हिस्ट्री। ठीक है, they tell us about the history and culture of the country. तो चलिए अब हम देखते हैं वो सारे NATIONAL SYMBOLS. तो ये आपको आते ही होंगे, है ना। हमारा नेशनल एनिमल कौन सा है? Tiger. National bird peacock. Then national tree कौन सा है? बैनियन ट्री। ठीक है, देन आगे नेशनल फ्रूट है जो कि है mango. Then national game hockey and national river हमारी राष्ट्रीय नदी जो कि है गंगा नदी। ठीक है, एंड आगे नेशनल सिंबल जो राष्ट्रीय चिन्ह है हमारा वो है लायन कैपिटल, है ना। जैसे हमने बोला था फोर लायन के सिर हैं जो कि सर्कल में खड़े हैं। ठीक है, यहाँ पे सिर्फ तीन दिख रहे हैं, एक पीछे की तरफ टर्न फेस करके खड़ा है। ठीक है, तो ये है हमारा नेशनल सिंबल जिसमें सत्यमेव जयते भी लिखा हुआ है। Then national currency of India, है ना, तो वो क्या है? रुपी। और उसको लिखते कैसे हैं? ऐसे, जैसे हम हिंदी में र से राजा लिखते हैं ना, र, है ना, र अक्षर लिखते हैं, तो ऐसे आपको र अक्षर लिखना है हिंदी का और देन उसको ऐसे कट कर देना है बीच में से। ये होता है हमारा इंडियन करेंसी, है ना, उसका symbol. Then national flower, national flower क्या है? देखिए नेशनल फ्लावर है लोटस। ठीक है, तो ये हैं सारे NATIONAL SYMBOLS जो कि आपको लर्न करने हैं। अब उसके अलावा देखिए नेशनल एंथम ऑफ इंडिया, हमारे इंडिया का नेशनल एंथम कौन सा है? देखिए जन गण मन, जो हम हर दिन स्कूल में गाते हैं, है ना, तो वो हमारा नेशनल एंथम है, आपको पता ही होगा। और आपको पता है वो किसने लिखी है? It was written by Rabindranath Tagore, जिन्होंने नेशनल एंथम लिखा है, है ना, उसके लिरिक्स लिखे हैं जन गण मन। सो ये है पोएट, है ना, जिन्होंने हमारी नेशनल एंथम लिखी है। The national song of India, तो नेशनल सॉन्ग और नेशनल एंथम अलग-अलग है, उसमें कंफ्यूजन नहीं आना चाहिए, है ना। नेशनल एंथम वो है जो हम हर दिन स्कूल में गाते हैं, हमारा जन गण मन। और नेशनल सॉन्ग कौन सा है? वो है वंदे मातरम। ठीक है, और वो किसने लिखा था? देखिए वो लिखा था बंकिम चंद्र चटर्जी ने। वो पोएट हैं जिन्होंने वंदे मातरम सॉन्ग लिखा है और वही हमारा नेशनल सॉन्ग है। अब देखते हैं Mahatma Gandhi led a fight for freedom in our country. तो महात्मा गांधी ने जो है बहुत बड़ी लड़ाई की थी हमारे देश को आज़ाद करने के लिए। That's why he is known as, और इसीलिए उन्हें कहा जाता है father of the nation. Nation मतलब कंट्री है ना, एक कंट्री का फादर मतलब सभी के लिए वो बापू कहलाते थे, वो सभी उनको प्यार से बापू कहते थे और महात्मा गांधी को ही हम फादर ऑफ द नेशन भी कहते हैं। अब देखिए यहाँ पे ग्रैनी बता रही है कि हमारे इंडिया को आज़ादी इतनी आसानी से नहीं मिली थी, वो कैसे मिली थी? देखिए लॉट ऑफ ब्लड शेड, बहुत सारा खून बिखरा है, बहुत सारे लोगों ने अपनी जान दी है एंड स्ट्रगल, बहुत मुसीबतें उठाई है, बहुत परेशानी की है, बहुत लड़ाई की है हमें आज़ाद करवाने के लिए, है ना। सो हमें जो है we must love and respect the sacrifice. तो उन लोगों ने जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स हैं उन्होंने जो सैक्रिफाइस किया है अपने लाइफ को देश की आज़ादी के लिए, हमें उन्हें रिस्पेक्ट करना चाहिए, उन्हें प्यार भी देना चाहिए, हमें अपने कंट्री से भी प्यार करना चाहिए क्योंकि इतना ज़्यादा स्ट्रगल के बाद हमें फ्रीडम मिली है, आज़ादी मिली है, ठीक है। अब देखिए आवर कंट्री, हमारा जो कंट्री है वो मिला है, वो बना है बहुत सारे स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी से, जैसे अभी हमने पढ़ा था। Each place has its own language, और आपको पता है ना हर स्टेट का लैंग्वेज अलग है, फूड अलग है, कॉस्ट्यूम्स कपड़े अलग हैं, कल्चर वहाँ का रहन सहन, रहने का, चलने का, बोलने का तरीका सब कुछ अलग है, उनका पहनावा भी अलग है, है ना, costumes. So despite all these differences, इतना सारा डिफरेंसेस होने के बाद भी इन आवर लाइफस्टाइल, हम सबके लाइफस्टाइल अलग अलग है ना, सारे जो राज्य के लोग हैं, इतने डिफरेंसेस होने के बाद भी we are united as one nation India. इसके बाद भी हमें हमारे बीच में जो है बहुत एकता है, हम सब साथ में प्यार से मिलकर रहते हैं। और क्या है हमारे नेशन का नाम? इंडिया, है ना, यहाँ पे हम सब मिलजुल कर प्यार से रहते हैं। Our motherland is a perfect example of unity in diversity. तो ये एक कहावत है यूनिटी इन डाइवर्सिटी, बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी मतलब बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस होना, है ना, चीज़ों में, रहन सहन में, कपड़े में बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस होना। तो इतना ज़्यादा डिफरेंसेस होने के बाद भी लोगों में यूनिटी है, एकता है, तो इसका मतलब है यूनिटी इन डाइवर्सिटी। यही इसका मतलब है यूनिटी इन डाइवर्सिटी। बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस होने के बाद भी हम हम सभी लोगों के बीच में एकता है, है ना, यूनिटी है। तो यही आपका चैप्टर था NATIONAL SYMBOLS। अब यहाँ पे देखिए तीन पिक्चर्स भी दिए हैं, ये थे महात्मा गांधी एंड ये है रविंद्रनाथ टैगोर जिन्होंने जनगण मन लिखा है, और ये है बंकिम चंद्र चटर्जी का पिक्चर जिन्होंने वंदे मातरम लिखी है। यहीं पे आपका चैप्टर भी खत्म होता है। अब इसके एक्सरसाइजेस देखते हैं। सो यहाँ पे जो है आपको करेक्ट ऑप्शन पे टिक करना है। So number one, dash is a national animal of India. तो कौन सा है हमारा नेशनल एनिमल? टाइगर। तो टाइगर लिख देते हैं। Then next, national emblem of India has dash line. So हमारा जो नेशनल एम्बलम है उसमें कितने लाइन्स हैं? अभी हमने पिक्चर में देखा था, है ना, तो फोर लाइन्स हैं। Then it is a national flower of India. कौन सा है नेशनल फ्लावर? लोटस। तो लोटस पे टिक कर देते हैं।
Then it is the national river of India, वो कौन सा है? गंगा रिवर, जो गंगा नदी है, है ना, वो है हमारी राष्ट्रीय नदी, national river. Then next number five, water bodies that touch India are, तो कौन कौन से वाटर बॉडीज हैं जो इंडिया को टच करते हैं? तो वो तीनों हैं, है ना, इंडियन ओशन भी है, अरेबियन सी भी है और बे ऑफ बंगाल भी है। तो हम यहाँ पर ऑल ऑफ दिस पर मार्क कर देते हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे देखिए कुछ पिक्चर्स दिए हैं, आपको आइडेंटिफाई करना है और उनके नेम यहाँ पर नीचे लिखने हैं। Identify and name the following, ठीक है। सो यहाँ पे देखिए फर्स्ट पिक्चर दी है रविंद्रनाथ टैगोर की, जिन्होंने नेशनल एंथम लिखा है जन गण मन, तो हम यहाँ पे रविंद्रनाथ टैगोर लिख देंगे। देन ये है सत्यमेव जयते, जो कि हमारा नेशनल एम्बलम है, पे नेशनल एम्बलम लिख देते हैं जो कि है लायन कैपिटल ऑफ अशोका। और देन ये है हमारा नेशनल ट्री, तो यहाँ पे बैनियन ट्री लिख देते हैं। और ये पिक्चर है यहाँ पर, तो हम यहाँ पर बंकिम चंद्र चटर्जी लिख देंगे, ठीक है। अब आगे देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पे नेम्स लिखने हैं और पिक्चर्स पेस्ट करनी है इन लोगों के। तो देखिए यहाँ पे लिखा है कि प्रेजेंट प्राइम मिनिस्टर, तो अभी के जो प्राइम मिनिस्टर हैं तो वो कौन है? वो है श्री नरेंद्र मोदी। तो हम यहाँ पे लिखेंगे भी और यहाँ पर पेस्ट भी करना है आपको उनके पिक्चर, ठीक है। देन प्रेजेंट प्रेसिडेंट, अभी हमारी प्रेसिडेंट है श्रीमती द्रौपदी मुर्मू और यहाँ पर उनका पिक्चर भी पेस्ट कर देंगे। और प्रेजेंट वाइस प्रेसिडेंट कौन है? वो है जगदीप धनखड़, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसे पिक्चर पेस्ट भी करनी है और उनके नेम्स भी लिखने हैं। और यहाँ पे देखिए फनपीडिया में यहाँ पे कुछ फेमस पर्सनालिटीज़ के पिक्चर्स दिए हैं, आपको उन्हें आइडेंटिफाई करना है और उनके नेम्स लिखने हैं, ठीक है। तो ये है हमारे प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी और ये है मैरी कॉम एंड ये एक बिजनेसमैन है मुकेश अंबानी, ठीक है, जो कि बहुत ही रिचेस्ट पर्सन है। एंड देन ये है हमारे क्रिकेटर कपिल देव, तो यहाँ पे उनके नाम ऐसे हमें लिख देने हैं, ठीक है। अब यहाँ पे पूछा है कि एक ऐसी क्वालिटी बताइए इन सारी चीज़ों की जिसके कारण ये हमारा नेशनल सिंबल बनके सेलेक्ट हुआ है। सो, आपको यहाँ पे ऐसे आंसर लिखने हैं कि लोटस जो है एक सैक्रेड फ्लावर है, ठीक है, जो कि हमारे इंडियन कल्चर को दर्शाता है और वो एक प्योरिटी का भी प्रतीक है कि कितना साफ है, कितना सुंदर है, ठीक है। देन यहाँ पे देखिए पीकॉक, पीकॉक भी एक एलिगेंस का प्रतीक है, बहुत ही ब्यूटीफुल बर्ड है, है ना, इसीलिए वो भी नेशनल बर्ड है। टाइगर जो है पावर का प्रतीक है कि हम कितने शक्तिशाली हैं। टाइगर जो है बहुत ही पावरफुल है और उसी पावर को दिखाने के लिए टाइगर हमारा नेशनल एनिमल है, ठीक है। तो ऐसे आपको यहाँ पर क्वालिटीज़ लिखने हैं और इसी के साथ हमारा ये चैप्टर भी यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। तो सारे चैप्टर्स हमने कंप्लीट कर लिए हैं, वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिलेगा, ठीक है। सो अब मिलते हैं अगले वीडियो में अगले चैप्टर के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।